हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। आज के वीडियो में मैं आपको जुए से निकलने का एक तरीका बता सकता हूँ, मतलब कई तरीकों में से एक तरीका है। कई लोगों ने पूछा कि भाई साहब आपकी बात सही है, हम छोड़ना भी चाहते हैं पर हम छोड़ नहीं पाते हैं, कैसे निकलें इससे। देखो मालूम क्या होता है, मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ। पहले मैं, मैंने 10 साल सिगरेट पी है और उसमें से आखिरी के कई साल तक तो मैं चेन स्मोकर कह सकते हो आप मुझे, चेन स्मोकर होता है ना, लगातार सिगरेट पीते हैं, तो मैं एक तरह से आप कह सकते हो कि मैं कुछ हद तक चेन स्मोकर भी था कि 20 से 25 सिगरेट पीता था क्ला-, क्लासिक रेगुलर एक दिन में। और मैंने वो सिगरेट पीना एक झटके में छोड़ दिया। मतलब 13 सितंबर 2009 को मैंने आखिरी सिगरेट पी थी, उसके बाद मैंने आज तक सिगरेट नहीं पी। उस हफ्ते में मैंने छोड़ने के बाद 2 सिगरेट पी थी एक हफ्ते में, वो भी बहुत ज़्यादा हाथ कांप रहे थे, घबराहट हो रही थी, तो एज ए मेडिसिन मैंने आधी सिगरेट पी थी। एक झटके में सिगरेट कैसे छोड़ी? कोई निकोटिन पैक नहीं, कोई काउंसलिंग नहीं, कोई किसी डॉक्टर के पास नहीं गया, किसी मनोवैज्ञानिक के पास नहीं गया, कैसे छोड़ दिया आप? 10 साल, दो हज़ार उन्नीस सौ निन्यानवे में पहली सिगरेट पी थी और 2009 में सिगरेट छोड़ी थी। हम दिल दे, हम दिल दे चुके सनम पिक्चर आई थी 1999 में, उसके बाद मैंने सिगरेट पीना शुरू किया था, बियर और सिगरेट एक साथ। एक झटके में सिगरेट छोड़ दी, क्योंकि जब मैंने ये देखा कि मैंने कहा मैं सिगरेट का एडिक्ट हो चुका हूँ, लत पड़ गई मुझे सिगरेट की और मैं छोड़ नहीं पा रहा हूँ, और मैं छोड़ने के लिए बहुत कुछ कर रहा हूँ। मैं अपनी वाइफ को हमेशा बोलता था कि मैं एक दिन सिगरेट छोड़ दूंगा हमेशा के लिए, मैं एक दिन सिगरेट छोड़ दूंगा हमेशा के लिए। उसको भी यकीन नहीं आता था, पर उसे ये मालूम था कि मैं एक दिन टी टोटलर जरूर बनूंगा। टी टोटलर का मतलब होता है जो बिल्कुल भी किसी तरह का नशा नहीं करता है। तो ये उस, वो मुझे कहती है। जब मैंने सिगरेट छोड़ी तो मैंने उसको बोला कि एस्ट्रे वगैरह सब फेंक दे, मैंने आज के बाद सिगरेट नहीं पीऊंगा, मेरी आखिरी सिगरेट थी। तो उसने 3-4 दिन तक से एस्ट्रे नहीं फेंकी कि पता नहीं कहीं फिर से ना पीने लग जाए, तो एस्ट्रे महंगी एस्ट्रे हैं, लाइटर भी महंगी है। मैं बड़े स्टाइल तरीके से सिगरेट, मेरे पास सिगरेट केस होता था, मेरे पास सिगरेट केस, सिगरेट रखने के लिए सिगरेट केस होगा, और लाइटर होते थे अच्छे अच्छे, और एस्ट्रे होती थी अच्छी अच्छी। तो मतलब एक स्टाइल तरीके से क्लासिक रेगुलर सिगरेट पीता था। तो कैसे छोड़ी? एक दिन ऐसे ही बैठा हुआ था, मुझे लगा कि यार मुझे इसको छोड़ना चाहिए, मैं छोड़ना चाहिए, छोड़ना चाहिए, मैं छोड़ नहीं पा रहा हूँ। तो मेरी, अ, उस समय मेरी सिर्फ बड़ी बेटी थी, तो मैंने वो सो रही थी, छोटी सी थी, मैं कहा 8-10 साल की। तो मैंने 2009 की बात है ना, हाँ वो 2004 में 5 साल की होगी, तो वो सो रही थी। मैंने कहा इसके एक हाथ रख के इस पर कसम खाता हूँ कि मैं सिगरेट नहीं पीऊंगा। ये सोचने के बाद ना मुझे अपने आप से घिन आने लगी। मैंने और सिगरेट को मैंने उठाया, मैंने कहा ये 2 कौड़ी की सिगरेट, ये 2 कौड़ी की सिगरेट मुझे गुलाम बनाएगी, इसकी औकात है कि ये मुझे गुलाम बनाएगी। तो मैंने आखिरी सिगरेट लंबे लंबे कश लेके पी और मैंने कहा हटाओ ये, इसकी 2 कौड़ी की औकात है कि मैं इसके मोहताज रहूंगा, इसके हिसाब से चलूंगा, निकाल फेंका उसको। ऐसे ही आपको जुए को ये कहना है कि ये 2 कौड़ी का जुआ, मतलब आपको अपनी कद, अभी क्या है, जुए की वैल्यू ज़्यादा है आपकी नज़र में, आपकी वैल्यू डाउन है। तो इसलिए आप जुए से लड़ नहीं पा रहे हो, आपने मान रखा कि आप जुआ नहीं छोड़ सकते। आप अपनी कीमत बढ़ाओ ना, अपनी इज़्ज़त करो ना, अपने आप को कि यार ये जुए की औकात है कि ये आपको गुलाम बनाएगा। ठीक है, आपने अपने मन किया, आपने खेला, आप उसमें लॉस हुआ गया, कोई बात नहीं, हटाओ इसको। क्योंकि एंड रिज़ल्ट तो जुए में ज़ीरो ही होना है, बर्बाद ही होना है। अपने अंदर ना एक अंदाज लेके आओ, एक एक एटीट्यूड लेकर के आओ कि आपकी कदर है कोई। आप भले ठीक है दुनिया पूछे ना पूछे, आप भले ही जुए में हार गए वो अपनी बात है, पर आप अपने अंदर से बादशाह हो। ऐसे थोड़ी है कि कोई हम अंगले कंगले बैठे हैं, ऐसे कोई गली के फुकरे। ठीक है, हमारा मन किया, जुआ राजाओं का शौक होता है, हमारा मन किया, हमने जुआ खेला, नहीं जीत पाए, हमने उसमें लॉस उठा लिया, हमारा पैसा चलेगा, कोई बात नहीं, जीवन बहुत लंबा है, किसी और रास्ते से और पैसा कमा लेंगे, हटाओ जुए को, दफा करो अपने जीवन से। दो कौड़ी का जुआ मुझे गुलाम बनाएगा, ये अंदाज लाना चाहिए। गोवा के अंदर रहता हूँ, तकरीबन तकरीबन सभी कसिनो के अंदर मेरी एंट्री फ्री है, तीन तीन चार चार महीने में भी नहीं जाता हूँ मैं जुआ खेलने, नहीं जाता हूँ कसिनो में। कभी कभी जाता हूँ अपनी वाइफ के साथ, फैमिली के साथ, बच्चों के साथ जाता हूँ, इंजॉय करने जाता हूँ, गैम्बलिंग भी करते हैं, खाते पीते हैं, आराम से इंजॉय करके आ जाते हैं। तीन साल हो गए मुझे गोवा में रहते हुए, साढ़े तीन साल। वहाँ पर सारे कसिनो हैं और हर कसिनो में खाना फ्री है, शराब फ्री है, सब कुछ फ्री है। सोचो मेरे तो कितना पैसा बचा सकता था, मैं रोज कसिनो में पहुँच जाऊँ, फैमिली को लेके बढ़िया खाना पीना खा के आ जाऊँ। दो कौड़ी का कसिनो, ये फ्री का खाना वाना खिला करके मेरे को मतलब समझेंगे कि हम क्या खाने के भुक्कड़ हैं। और मैंने देखा है लोग लाखों रुपया जीत जाते हैं, पाँच सौ रुपये का खाने का बिल बाहर ना देना पड़े, वहाँ पर फ्री का खाना खाने के चक्कर में फिर सारा गवा देते हैं। क्योंकि टुच्ची अपनी नज़र में कदर ही नहीं है। एक मिडिल क्लास आदमी की जितनी तनख्वाह होती है उतनी तो मैं अपने इन होटलों में टिप बांट देता हूँ। मैं जब भी बाहर जाता हूँ, यहाँ पर सेवन इलेवन होते हैं थाईलैंड में, मैं अभी थाईलैंड में हूँ, तो जितने भी यहाँ सेवन, मैं जब भी अपने लिए कुछ खरीद के लाता हूँ, जितना स्टाफ होता है, दो तीन चार लोग जो भी मेरे को जानते हैं, सबके लिए कुछ ना कुछ लेकर के आता हूँ। वहाँ दुबई में था तो मैं सबको पूरा, मतलब कितने, तीन लड़कियाँ तीन लड़के, छह लोगों को मैं पब में लेके गया था। मेरा एक एक रात का बिल पच्चीस हजार रुपये बनना था, अट्ठारह और चार, हाँ चौबीस, चौबीस हजार, मतलब चौबीस पच्चीस हजार रुपये बिल बना था। कि ऐसा थोड़ी कि मतलब आपके अंदर एक अंदाज होना चाहिए। वो आ गया है, वो फ्री का खाना, फ्री की दारू के चक्कर में बर्बाद हो जाते हैं। आप अपनी वैल्यू बढ़ा दो ना कि आप राजा हो। राजा होने के लिए आपके पास करोड़ों रुपया या लाखों रुपए की जरूरत नहीं है, राजा सोच से होता है। आप राजा बन जाओगे तो जुआ कैसे गुलाम बनाएगा, राजा कभी गुलाम थोड़ी होता है। अपने अंदर राजा वाला एटीट्यूड लेके आओ। ठीक है, मैं ये कहता हूँ कि आपके ऊपर बोझ है कि अपराध बोध है, गिल्ट है कि भी हम हार गए पैसा, कोई बात नहीं। लोग फैक्ट्रियाँ लगाते हैं, डूब जाती है फैक्ट्रियाँ। लोग जीएसटी की वजह में कई बार वो क्या नाम है, नोटबंदी में कितने लोगों के बिजनेस चौपट हुए, कोविड के दौरान कितने लोगों बर्बाद हो गए, कितने ही होटल बर्बाद हो गए। कोविड ने बहुत जिंदगियाँ बदल दी, बहुत लोग जो बहुत बढ़िया ग्रोथ कर रहे थे सीधा धड़ाम से नीचे आके गिरे, उन्होंने तो कोई जुआ नहीं खेला, तो कोई बात नहीं, जैसे वो लोग गिरे कोई बात नहीं, आपने भी कहीं नुकसान उठा लिया, आगे बढ़ो, मूव ऑन, लाइफ बहुत बड़ी है, शो मस्ट गो ऑन।
अपने अंदर एक एटीट्यूड लेके आओ। ये कहाँ डरे, सहमे, छुपे हुए, कभी किसी को गाली दे दी, कभी किसी को बोल दिया, फ्री की दारू कर ली, जुआ खेल लिया, एक दिन बड़ा बनूँगा, एक दिन बड़ा बनूँगा। जुए से कभी कोई बड़ा बना है क्या आज तक? जुए में एक दो परसेंट लोग होते हैं जो इसको करियर बनाते हैं, वो वो लोग होते हैं जो प्लेयर होते हैं, गैम्बलर नहीं होते हैं। उनको मालूम होता है, वो कम खेलते हैं क्योंकि ज़्यादा खेलेंगे तो वो भी माइनस में जाएँगे। जुए की बहुत सारी लूप होल है, मैं ईमानदारी से आप लोगों को बता देता हूँ। और मुझे खुशी है कि बहुत सारे लोगों ने जुआ छोड़ा, उनका ये दावा है ढाई सौ से ज़्यादा लोगों का, अब तो और भी बढ़ गए हैं कि भाई हमने आपकी, अब आने वाले दिनों में मैं गिनती नहीं कर सकता, ये एक अंदाजा है, मैंने कहीं लिख नहीं रखा कि हमने आपकी वजह से जुआ छोड़ दिया। कुछ नहीं रखा है इसमें, एंड रिजल्ट ज़ीरो है। अपनी कदर गवा रहे हो, अपना टाइम गवा रहे हो, समाज में इज्जत गवा रहे हो। आज जीतोगे कल जीतोगे, पर डर रहेगा हमेशा हारने का। जीतने के बाद क्या बोलोगे, कहाँ से आया पैसा, वो भी नहीं बता पाओगे कि जुए में जीता है, क्योंकि जुए से जितना मर्जी जीत लो इज्जत कभी नहीं मिलने वाली, क्योंकि लोग कहेंगे अरे कोई बात नहीं, जुए में तो सबका गया है, भले ही आपका नहीं जा रहा है पर वो आपको ऐसे ही बोलेंगे। जुए में एडवेंचर है, वो बात ठीक है, बड़ा मजा आता है, डोपामिन रिलीज होता है, पैसों से Gambling करने का बहुत ही आनंद आता है। हाँ तो आनंद के लिए करो ना, एंजॉय के लिए करो, उसको प्रोफेशन क्यों बना रहे हो? प्रोफेशन बनाने वाली काबिलियत डेवलप करो ना, वो काबिलियत तो है नहीं। पंद्रह पंद्रह अठारह अठारह साल के लड़के जुआ खेल रहे हैं जी, सोचो जिनमें सहन शक्ति नहीं है, दूध के दांत टूटे नहीं है, वो जुआ खेल के करोड़पति बनने की सोच रहे हैं, इलॉन मस्क बनने की सोच रहे हैं। अगर जुए से अमीर बना जाता तो फिर इलॉन मस्क कसिनो में बैठा होता ना। सरकार की नीति आयोग फिर जुए को प्रमोट करती। जुए से अगर पैसा कमाया जाता तो फिर तो देश में बेरोजगारी का झंझट ही नहीं होता। ठंडे दिमाग से सोचो, रुक जाओ, पैसा आपका है, सब चले जाएगा, बाद में पछताने के अलावा कुछ नहीं बचेगा। हाथ खोलोगे हाथ में कुछ नहीं होगा। जो चले गया उसको भूल जाओ, अगर उसको याद रखोगे और जाएगा, लगातार जाता रहेगा। बाकी आपकी मर्जी। Okay, good bye, thank you.